करने के बाद एक चोटी सी बात में आप सब लोगों को बताना चाहते हूँ आप पहले इन नंबर्स को देखें यह नंबर्स में आपर लिखने हूँ 1 प्लस 9 कितना होता है बच्छो 2 प्लस 8 ये भी 10 3 प्लस 7 4 प्लस 6 10 5 प्लस 5 10 तो बच्छो ये मैंने आपको इसलिए बताया है ताकि आपको जब rearrangement करना हो तो आसानी होगी अब आपने ये समझ लिया अब जब हम rearrange करेंगे तब मैं आपको बताऊँगी कि ये मैंने आपको क्यों बताया था rearrangement का मतलब यह होता है कि हमारे पास 837 है 208 है और 363 है तो सबसे पहले हमें क्या करना है हमें ऐसे numbers को select करना है बच्छो जिनसे हमें zeros आ सकें जितनी ज़ादा zeros होंगी उतना calculation easy हो जाएगा तो देखिए यहाँ पर क्या digit है last में 7 ओके यहाँ पर क्या digit है last में 8 और यहाँ पर क्या है 3 अगर मुझे pair बनाना है इन तीनों में से 2 digits का pair अगर मैं बनाऊं तो 7 के साथ अगर मैं 8 को add करूंगी तो 7 और 8 तो 15 होता है तो 0 तो नहीं मिलेगा तो यह वाला मैं छोड़ देती हूँ 7 के साथ अग मैं 3 का pair करती हूँ तो मुझे क्या मिलीगा 7 और 3 10 ओके तो वो बात मैंने इसलिए आपको बताई थी ताकि आप औरली यह पता कर सके कि 7 और 3 10 यानि इन दोनों को add करके हमें 0 मिल सकता है तो हम इन दोनों को पहले add करेंगे तो इस question को कैसे करना है 8 37 plus 363 bracket में plus 208 को last में लिखते ही ओके बच्चों अब इनका add कर लेते हैं अब देखिए 3 और 7 10 0 carry 1 6 and 3 9 9 and 1 10 1 carry 3 and 8 11 11 and 1 12 तो यह कितना आ गया यह आ गया 1200 ओके बच्चों plus 208 ओके अब 1200 में 208 को हम add कर देंगे very easy 8 and 0 को add करेंगे तो 8 0 और 0 को 0 2 and 2 4 और यह 1 and यह 1 as it is so answer is 1408 तो आपने देखा कि calculation कितनी easy हो गई इसी को कहते है rearrangements now B part B part में हमारे पास है बच्चों 1,962 plus 453 plus 1538 plus 647 तो सबसे पहले हमें क्या करना है हमें rearrange करना है इनको हमें ऐसे numbers के साथ लिखना है जहां पर हमें zeros मिल सकें तो अब हम चेक कर लेते हैं पहले यहां पर इसके last में है बच्चों 2 और इसके last में है 3 तो इन दोनों का pair दो नहीं बनेगा क्योंकि हमें zeros नहीं मिल रहे है अब यह 2 है अब हम इसका pair बनाके देखें अगर 8 के साथ तो देखें 2 और 8 कितना होता है 10 होता है तो यानि अगर हम इन दोनों को plus करेंगे तो हमें zeros मिल जाएंगे ओके बचो और दूसरा यहाँ पर है 3 और यहाँ पर है 7 और अगर हम 3 को 7 के साथ pair करेंगे तो यहाँ पर भी हमें zeros मिल जाएंगे क्योंकि 3 और 7 कितना होता है 10 होता है ओके बचो तो इसका मतलब क्या हुआ इसका pair बनेगा इसके साथ और इसका pair बनेगा इसके साथ ओके सुब स्टार्ट करते हैं 1,9,6,2 प्लस 1,5,3,8 ब्रैकेट दिन प्लस का साइन अब हमें लेना है 453 प्लस 647 ओके बचो अब हम इसको add करते हैं 8 और 2 10 होता है बचो तो 0 आगया carry 1 यहां लगा 3 और 6 9 9 and 1 10 carry फिर से 5 and 9 14 and 1 15 5 आगया 1 carry 1 and 1 2 और यह जो carry था यह हो जाएगा 3 तो answer is 3500 ओके प्लस अब इने भी कर लेते हैं 7 और 3 को add करेंगी तो कितना आएगा 10 carry 1 4 and 5 9 होता है बचो 9 में 1 add करेंगे तो वह भी 10 carry 1 6 and 4 10 and 1 11 तो यह हो गया 1100 आप हमें क्या करना है अब हमें इन दोनों को add कर देते हैं 0 और 0 को add करेंगे 0 0 और 0 को add करेंगे 0 5 और 1 को add करेंगे तो 6 and 1 और 3 को add करेंगे तो 4 So your answer is 4600 हांड़, ओकिवच्चों?